Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर जाली केबल डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिजाइन बनाने में बहुत ही आसान है। इस डिजाइन को न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं। इस डिजाइन को आप जेंट्स स्वेटर, बच्चों के स्वेटर, लेडीज कार्डिगन, जैकेट किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको आठ के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। आठ के मल्टीपल देखिए, आप इसमें आठ फंदे गिन लीजिए, फिर से आठ, फिर से आठ, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं 28 फंदे, आठ के मल्टीपल करके और चार फंदे एक्स्ट्रा। डिजाइन की ये पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा कि डिजाइन की पहली सिलाई कैसे बनेगी। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट पर फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए। उसके बाद सीधी साइड से देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागे को पीछे कीजिए, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए एक और ये दो, इन दो फंदों को ऐसे हल्का सा लूज करेंगे, आगे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे। उसके बाद फिर एक फंदा हम सीधा बनाएँगे। अब देखिए यहाँ पर हमने दो का एक किया तो एक फंदा हमारा कम हो गया। उसके लिए धागा अपनी तरफ लेकर आएँगे और लपेट कर एक जाली बना देंगे। तो जो फंदा घटाया वो हमारा बढ़ गया। इसी डिजाइन को देखिए, ये जो स्टिच है यहाँ से यहाँ तक आठ फंदे का डिजाइन है, इसी को हम बार बार रिपीट करेंगे। तो दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। दो फंदे को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और लपेट कर एक जाली बना देंगे। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। इन दो फंदे को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। फिर एक फंदा हम ऐसे सीधा बुनेंगे। यहाँ पर दो का एक करने से एक फंदा कम हो गया, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे और लपेट कर एक जाली बना देंगे। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बुन दीजिए। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। तो देखिए यहाँ पर हमने जो दो दो फंदे बीच में उल्टे बनाए वो उल्टी साइड पर सीधे बनेंगे। जो हमारी छह फंदे की ये केबल बनी, ये फंदे हमारे यहाँ उल्टे बनेंगे। तो दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएँगे, फिर धागा अपनी तरफ़ और छह फंदे उल्टे। देखिए जाली वाला एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। स्टिच के बाद यहाँ तक हमने आठ फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ और छह फंदे उल्टे। पूरी सिलाई में आपके ऐसे ही आएँगे, दो फंदे सीधे, छह फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे, छह फंदे उल्टे और लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे। इसमें से दो को सीधा बना लीजिए और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और अब यहाँ दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब देखिए एक और ये दो, इन दो फंदों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक बनाएँगे, फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा जो जाली वाला है इसे हम सीधा बनाएँगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। स्टिच के बाद यहाँ तक हमने आठ फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागे को देखिए पीछे ही रखेंगे, दो फंदों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक फंदा बनाएँगे, फिर एक फंदा ये सीधा। अब देखिए यहाँ दो का एक किया तो एक फंदा कम हो गया। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये वाला जो जाली वाला फंदा है इसको हम सीधा बना देंगे तो फंदा हमारा बढ़ गया। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, दो फंदे को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पर जो फंदा कम किया उसके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे, जाली से जो फंदा बढ़ गया है इसको हम सीधा बुन देंगे। तो देखिए एक जाली हमारी यहाँ और आ गई। लास्ट के तीन फंदे उल्टे आएंगे। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड पर, जो फंदे आपको जैसे दिखे वैसे ही बना दीजिए। स्टिच के बाद दो सीधे छः उल्टे, दो सीधे छः उल्टे करते हुए आप इसकी फोर्थ सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, उसके बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक और ये दो, इन दो फंदों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर जो फंदा हमने कम किया उसके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे हम सीधे बना देंगे, तो फंदे हमारे बराबर हो गए। स्टिच के बाद यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदों को सीधा बुन देंगे, तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब एक और ये दो, इन दोनों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक बनाएंगे, फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदों को सीधा बुनेंगे, तो यहाँ जाली आ गई। अब धागा अपनी तरफ करके लास्ट के तीन फंदे उल्टे बुन देंगे। तो पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और उल्टी साइड है। जो फंदा आपको जैसा दिखे वैसे ही बना दीजिए। सीधे फंदे हों तो उनको सीधा बनाइए, जो उल्टे दिखे उनको उल्टा बुनते हुए इसकी छठी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए।
तो ये देखिए, छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। सातवीं सिलाई है और अब इसकी सीधी साइड है। तो सातवीं सिलाई को देखिए कैसे बनाएँगे। पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या उल्टा बनाइए। अब देखिए ये वाले जो दो फंदे हैं यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो स्टिच के बाद दो फंदे हम उल्टे बुन देंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक और ये दो। या तो अगर टाइट लगे तो ऐसे करके आप इनको लूज कीजिए और फिर आगे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक फंदा बनाइए। तो यहाँ के सारे फंदे हमारे कम हो गए। अब ये वाला फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके अब ये तीन फंदों को हम सीधा बनाएँगे। तो जाली से फंदा यहाँ बढ़ गया, जो फंदा यहाँ कम होता है वो यहाँ बढ़ जाता है। इसी डिजाइन को दोबारा रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक बनाएँगे, फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ, इन तीन फंदों को अब सीधा बुन देंगे। तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, इन दो फंदों को ऐसे लूज करेंगे, आगे से सिलाई डालकर दो का एक बना देंगे, फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ और अब इन तीन फंदों को सीधा बुनेंगे। तो यहाँ जाली से एक फंदा बढ़ गया और लास्ट के तीन फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा ही बुन दीजिए। तो सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। जो फंदा आपको जैसा दिखे वैसे ही बना दीजिए। सीधे फंदे दिखे तो उनको सीधा बनाइए, उल्टे दिखे तो उनको उल्टा बनाइए। इस डिजाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने तीन प्लाई वाली, यानी जिसमें तीन तार अलग-अलग बने होते हैं, वो वाली ऊन ली है और नौ नंबर की मैंने सिलाई यूज की है। सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार ले लीजिए। देखिए तीन प्लाई वाली हो तो इसी तरह से नौ नंबर की ले लीजिए। अगर थोड़ी सी पतली ऊन है, ओसवाल, वर्धमान, गंगा, रैबिट किसी भी कंपनी की, तो आप उसमें दस नंबर की सिलाई यूज कर सकती हैं। तो जो फंदे जैसे दिखें वैसे बुनते हुए आप इसकी आठवीं सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो देखिए मैंने भी सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए आठवीं सिलाई को बुन लिया। तो आठ सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को आप बार बार रिपीट करते जाइए तो आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा ये जाली केबल बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए देखिए स्टिच के बाद दो उल्टे, फिर तीन सीधे, दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालकर एक फंदा बनाना है, फिर ये एक सीधा लपेट कर एक जाली बना देंगे। यहाँ से यहाँ तक आठ फंदे का डिजाइन होगा, इसी को बार बार रिपीट करते जाना है। तो जब आप इन आठ आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करेंगी तो बहुत ही प्यारा सा आपका ये जाली केबल डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.